आपने बाजरे की रोटी, पराठा, पूड़ी खूब खाई होगी। आज बनाएँगे बाजरे के आटे के टोस्ट। ये बहुत ही हेल्दी और जल्दी बनने वाला नाश्ता है। आप सबका बहुत स्वागत है Savita blogs YouTube channel cooking video पर। एक कप देखिए अब बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए लिया मैंने एक कप बाजरे का आटा, आधा कप दही। अगर आपके फ्रेश दही नहीं है तो आप खट्टा भी डाल सकते हैं। इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। बाजरे के आटे में काफ़ी कैल पोषक तत्व पाए जाते हैं, आयरन और कैल्शियम से भरपूर मात्रा में पाया जाता है। देखिए इस तरह से इसको कर लेंगे, बहुत पतला घोल नहीं बनाएँगे, इसमें गुठलियाँ भी नहीं रहनी चाहिए। फिर डाला मैंने स्वाद अनुसार नमक, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। फिर डालिए मैंने कद्दूकस करी हुई एक गाजर, आप चाहें तो बारीक भी काट सकते हैं इसको। एक शिमला मिर्च, आप अपने अकॉर्डिंग वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं। प्याज नहीं खाते हैं तो पूरी तरह से आप स्किप कर सकते हैं। एक टमाटर, अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। आप इसमें बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं, इनो फ्रूट सॉल्ट भी डाल सकते हैं, उससे भी क्रिस्पी और टेस्टी बनेगी। मैंने नहीं डाला है। फिर मैंने डाला हल्दी पाउडर कलर के लिए। अच्छी तरह से इनको मिला लेंगे। मैंने वाइट ब्रेड लिया, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इसकी बिल्कुल पतली सी लेयर लगाएँगे ब्रेड पर, इस तरह से लगा लेंगे। आपके घर में गेस्ट आ जाते हैं तो आप फटाफट इनको बना के भी खिला सकते हैं। काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में और बहुत जल्दी बनने वाला नाश्ता है। मैंने बटर लगाए हुए, आप चाहें तो इसमें ऑयल भी लगा सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं। अब इसको इस तरह से लगाए रखेंगे तवे पर दोनों ब्रेड को इसी तरह से साइड भी लगाएँगे। और ये बहुत जल्दी बनने वाला नाश्ता है। आप जहाँ से भी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए, लाइक भी कीजिए। अब इसको कवर कर देते हैं। देखिए ये इस तरह से ब्राउन सिक गए हैं। इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है बनाने में। अब इसको फिर से एक बार कवर कर देंगे और मीडियम आंच पर ही इसको सेकेंगे। ढककर बनाएँगे तो ये अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाएगा और क्रिस्पी होगा। देखिए इस तरह से ही हो गए, बन गए हैं। आप जहाँ से भी मेरा वीडियो देखें तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। Thank you.